आप देख रहे हैं लाइव सेवन।
नमस्कार, लाइव सेवन विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। विशेष में आज हम चर्चा करेंगे दुमका सीट पर कौन रहेगा बीस। ये इसलिए पहले चर्चा की जा रही है क्योंकि जिस तरह से शनिवार को चुनाव आयोग ने सात चरणों में पूरे देश भर में लोकसभा चुनाव कराने की घोषणा की है और इसके बाद से झारखंड की हर सीट की खबरें आपको एक एक कर मैं दूंगा और उस सीट पर क्या समीकरण बन रहा है, उस समीकरण में कौन किस मोड़ पर जाएगा, किसकी होगी जीत, किसकी होगी हार, किसके सिर पर सजेगा ताज, ये सारे विषयों पर मैं आपको विवरण दूंगा, उसकी आ, पूरे ग्राउंड रिपोर्ट के हिसाब से उसकी जानकारी दूंगा। आज इसी क्रम में शुरू की जा रही है दुमका सीट पर। सबसे पहले दुमका से शुरुआत करने के पीछे भी वजह है। वजह साफ है कि दुमका झारखंड की सबसे बड़ी हॉट सीट है। हॉट सीट इस मायने में है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा के बड़े सबसे बड़े नेता गुरुजी दिसोम गुरु शिबू सोरेन वहां से कई मर्तबा लगातार कई मर्तबा वो वहां से सांसद रहे, चुनाव जीते। लेकिन पिछले चुनाव में 2019 की चुनाव में मोदी लहर में उनका भी सफाया हो गया, वो भी चुनाव हार गए थे। अब इस बार जो है सो दुमका में सुनील सोरेन को प्रत्याशी बना दिया गया है भाजपा के द्वारा, जो अभी वहां के सांसद है। लेकिन अब ये सवाल उठ रहे हैं कि दुमका के गढ़ में झारखंड मुक्ति मोर्चा अपनी वापसी के लिए कौन सा गणित बैठाएगा, क्या समीकरण बैठाएगा, इस पर चर्चा हो रही है। इस चर्चा में क्या कुछ आ रहा है, कौन वहां से कैंडिडेट होगा, इन सारे विषयों पर मैं जानकारी दूंगा। लेकिन उससे पहले दुमका सीट के बारे में जान लेना आवश्यक है, दुमका लोकसभा सीट के बारे में जान लेना आवश्यक है। उन्नीस सौ बावन में सबसे पहली मर्तबा चुनाव होती है दुमका लोकसभा सीट पर। और इससे पहले ये बता दूं कि दुमका लोकसभा सीट के अंतर्गत छह विधानसभा आते हैं और छह विधानसभा तीन जिले के आते हैं। एक विधानसभा सारठ जो है वो देवघर से आता है, देवघर जिला में आता है। जामा माफ कीजिएगा, नाला और जामताड़ा, ये दोनों विधानसभा जो है वो जामताड़ा जिला के अंतर्गत आता है। वहीं शिकारीपाड़ा, दुमका और जामा, ये तीन विधानसभा जो है वो दुमका जिला के अंतर्गत आता है। तीन जिला में बटा हुआ ये लोकसभा क्षेत्र, जहां पर झारखंड मुक्ति मोर्चा का गढ़ हुआ करता था, झारखंड मुक्ति मोर्चा का गढ़ था।
वहां पर पिछली मर्तबा भाजपा ने फिर से 10 साल के 15 साल के अंतराल के बाद एंट्री मारी। दो हज़ार उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में वहां से बाबूलाल मरांडी चुनाव जीते थे और उसके बाद 2019 में आकर, यानी 20 साल का अंतराल रहा, 20 साल के बाद फिर से भारतीय जनता पार्टी वहां पर मोदी लहर में भारतीय जनता पार्टी जीत के आई। हालांकि 2014 में गुरुजी जीते थे, मोदी की लहर उस समय भी थी, लेकिन उस लहर में भी दुमका सीट भाजपा अपने हाथ में नहीं कर पाई थी। अब सवाल उठ रहा है कि इस बार क्या होने जा रहा है, क्या कुछ अंकगणित बैठाए जा रहे हैं आईएनडीआईए गठबंधन के द्वारा ताकि वो सीट किसी भी हालत में भाजपा के जबड़े से बाहर निकाला जाए। इसके पीछे ये तो तय मान के चलिए कि दुमका लोकसभा सीट झारखंड मुक्ति मोर्चा के कोटे में आना ही आना है महा आईएनडीआईए गठबंधन के अंतर्गत। और इस सीट पर अगर झारखंड मुक्ति मोर्चा को फिर से वापसी करनी है तो यह भी मान के चलिए कि गुरुजी के खानदान के से कोई कैंडिडेट होगा तभी वो सीट वापस आ सकती है, अन्यथा वो सीट वापस लाने में भी मशक्कत करनी पड़ेगी झारखंड मुक्ति मोर्चा को। और जो खबरें आ रही है सामने, जो खबरें खुलकर सामने आ रही है, उसमें यह साफ हो रहा है कि इस बार वहां पर कोई बड़ा लाल झारखंड मुक्ति मोर्चा की तरफ से चुनाव लड़ेगा। बहरहाल इस बीच मैं आपको बता दूं कि उन्नीस सौ बावन में पॉल सोरेन कांग्रेस पार्टी के वहां से सांसद बने थे। उन्नीस सौ सत्तावन में देवी सोरेन झारखंड पार्टी से वहां पर सांसद बनी थी। उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ सड़सठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में एससी बेसरा कांग्रेस पार्टी से सांसद थे। उन्नीस सौ सतहत्तर में बटेश्वर हेम्ब्रम जनता पार्टी से सांसद थे और 1980 में पहली मर्तबा गुरुजी शिबू सोरेन ने वो चुनाव जीता, वहां लोकसभा का चुनाव जीता था झारखंड मुक्ति मोर्चा के टिकट पर। 1980 में गुरुजी पहली मर्तबा सांसद बने थे दुमका संसदीय क्षेत्र से। इसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में पृथ्वी चंद्र किस्कू कांग्रेस के थे, वो चुनाव जीते थे, गुरुजी वहां हार गए थे उन्नीस सौ चौरासी में। लेकिन उसके बाद उन्नीस सौ नवासी, eighty nine, nineteen ninety one, nineteen ninety six लगातार तीन टर्म तक शिबू सोरेन चुनाव जीते। उन्नीस सौ अंठानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में जो भाजपा के अभी प्रदेश अध्यक्ष हैं वो बाबूलाल मरांडी वहां से चुनाव जीते थे भाजपा के कैंडिडेट के रूप में। लेकिन 2002, 2004, 2009, 2014 ये चार चुनाव जो हुए, इस चारों चुनाव में गुरुजी वहां से चुनाव जीते झारखंड मुक्ति मोर्चा के टिकट पर। अब आप गुरुजी के इतिहास को देखेंगे तो 1980 से जो उनका दबदबा शुरू हुआ था दुमका संसदीय सीट पर, वो सिर्फ एक मर्तबा उन्नीस सौ चौरासी में रुका था। कांग्रेस पार्टी वहां से जीती थी। हालांकि वो इंदिरा गांधी के निधन के बाद वो चुनाव हुआ था, एक अलग ही वेव था उस समय कांग्रेस पार्टी के फेवर में था, उसमें चुनाव हार गए थे गुरुजी।
और उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबूलाल मरांडी ने उनको परास्त किया था। लेकिन अगर आप देखेंगे तो 1980, उन्नीस सौ नवासी, इक्यानवे, छियानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार दो, दो हज़ार चार, दो हज़ार नौ, दो हज़ार चौदह, यानी चार तीन सात एक आठ मर्तबा गुरुजी जो हैं वहां से सांसद रहे हैं। आठ मर्तबा किसी क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करना मायने रखता है। और अब यही सवाल उठ रहा है, यही चीजें सामने आ रही है कि गुरुजी की जो विरासत थी, गुरुजी को जो कर्मस्थली थी दुमका, जहां से वो राजनीति में अपने आप को संसद तक पहुंचे थे, देश के सबसे बड़ी पंचायत में उन्होंने एंट्री मारी थी 1980 में, उस सीट पर इस बार क्या होगा? क्योंकि गुरुजी उम्र के इस जिस पायदान पर हैं, इस बार उनका चुनाव लड़ना मुश्किल लग रहा है। शायद वो चुनाव ना लड़ें या नहीं ही लड़ेंगे, ये भी बातें क्लियर हो रही है राजनीतिक गलियारे में। गुरुजी अब सीधे रूप से राज्यसभा में है, अभी सदस्य है, वो चुनाव नहीं लड़ेंगे। तो आखिर कौन होगा झारखंड मुक्ति मोर्चा से प्रत्याशी? कई नाम सामने आ रहे हैं, सीता सोरेन, कल्पना सोरेन, लेकिन एक नाम जो सबसे बड़ा नाम सामने आ रहा है वो नाम है हेमंत सोरेन का, पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का। और जिस तरह से झारखंड मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने इस बात का ऐलान किया है कि हेमंत सोरेन लोकसभा चुनाव लड़े, ये कार्यकर्ताओं की इच्छा है और हेमंत सोरेन लोकसभा चुनाव लड़ेंगे। जाहिर तौर पर अगर सीटों के हिसाब से आप देखेंगे तो उसमें सबसे अगर सेफेस्ट सीट दिखता है झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए या कहें हेमंत सोरेन के लिए, वो दुमका सीट है। वहां से वो विधायक भी रहे हैं, दुमका से विधायक भी रहे हैं, पिछले मर्तबा भी चुनाव वो जीते हैं, भले ही एक मर्तबा हार गए थे। 2014 के चुनाव में हेमंत सोरेन वहां से दुमका में चुनाव हार गए थे, लेकिन वहां से वो विधायक रहे हैं। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि, और आप अगर देखेंगे जो स्थिति है दुमका लोकसभा क्षेत्र की, शिकारी पारे में लगातार सात बार से नलिन सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा से विधायक हैं। दुमका में बसंत सोरेन विधायक हैं, जो गुरुजी के छोटे पुत्र हैं, वो विधायक हैं। इससे पहले दुमका में लुइस मरांडी थी, 2014 में लुइस मरांडी चुनाव जीत के आई थी, लेकिन उससे पहले दुमका सीट पर भी स्टीफन मरांडी तो हेमंत सोरेन सभी विधायक रहे थे, झारखंड मुक्ति मोर्चा का ही कब्जा था। एक मर्तबा सुनील सोरेन भी चुनाव जीते थे दुमका विधानसभा क्षेत्र से। उसके बाद अगर हम बात करते हैं आले अगले विधानसभा जो आ, सीता सोरेन का है, अगर हम नाला विधानसभा की बात करते हैं तो नाला में विधानसभा से लगातार सीता सोरेन जो है सो अलग राज्य बनने के बाद से, जब दुर्गा सोरेन का निधन हुआ उसके बाद से वो लगातार वहां से विधायक हैं।
अगर बात करते हैं सारठ का तो वो भारतीय जनता पार्टी कब्जे में, लेकिन वहां भी झारखंड मुक्ति मोर्चा के कई बड़े नेता हैं। शशांक शेखर भोक्ता हों या फिर चुन्ना सिंह हो, चुन्ना सिंह भी congress छोड़कर rjd गए, rjd छोड़कर के फिर से झारखंड मुक्ति मोर्चा में आए हैं, बड़े नेता हैं। वहां भी झारखंड मुक्ति मोर्चा का अच्छा खासा, अच्छी खासी पकड़ थी, तो वो भी मजबूत गढ़ है। नाला की अगर हम बात करते हैं तो विधानसभा के अध्यक्ष जो है रविंद्र महतो, वहां से वो विधायक हैं, तीसरा टर्म उनका भी विधायक का है। और इससे पहले एक मर्तबा बीच में जो है सो चुनाव जीते थे बाटुल झा, सत्यानंद झा बाटुल जो भारतीय जनता पार्टी के थे, लेकिन उससे पहले विशेश्वर खां वहां से लगातार कंटिन्यू दस टर्म विधायक रहे थे। तो कह सकते हैं कि लेफ्ट के बाद भारतीय जनता झारखंड मुक्ति मोर्चा आई, एक मरतबा भारतीय जनता पार्टी आई और फिर उसके बाद से झारखंड मुक्ति मोर्चा का नाला विधानसभा में। जामताड़ा में congress पार्टी के इरफान अंसारी विधायक हैं। इससे पहले उनके पिता फुरकान अंसारी वहां से विधायक हुआ करते, काफ़ी दिनों तक चार पांच टर्म तक वो विधायक रहे, वहां पर तीन टर्म इरफान अंसारी का भी हो गया है। विष्णु भैया एक मरतबा चुनाव जीते थे वहां से, वो भारतीय जनता पार्टी से जीते थे, लेकिन बाद में वो फिर झारखंड मुक्ति मोर्चा में शामिल हो गए। तो यानी पूरे आकलन को, पूरे समीकरण को देखेंगे आप तो इस सीट पर झारखंड मुक्ति मोर्चा की पकड़ मजबूत है। अब हम बात करते हैं पिछले लोकसभा चुनाव की। तो पिछले लोकसभा चुनाव में सुनील सोरेन ने गुरुजी को, शिबू सोरेन को चुनाव में शिकस्त दी थी, चालीस सैंतालीस हजार पांच सौ नब्बे वोट के अंतर से वो चुनाव जीते थे। और ये जीत जो था सो उसमें अगर आप वोट परसेंटेज को देखेंगे तो भारतीय जनता पार्टी को 47.2 परसेंट वोट मिले थे, वहीं jmm को 42.63 परसेंट, यानी पांच परसेंट का डिफरेंस था, चुनाव जीत गए थे आ, सुनील सोरेन वहां से चुनाव जीते थे। लेकिन 2014 में अगर आप देखेंगे तो वहां भी पांच परसेंट का ही अंतर था, सैंतीस दशमलव एक नौ परसेंट झारखंड मुक्ति मोर्चा को वोट आता है और बत्तीस दशमलव आठ छह परसेंट bjp को आता है। वही सुनील सोरेन ही वहां कैंडिडेट थे, उस बार भी वो चुनाव हारे थे, उनचालीस हजार तीस वोट से के अंतर से चुनाव गुरुजी वहां से जीते थे। तो अब सवाल उठ रहा है कि कौन कैंडिडेट होगा, तो इसमें अगर हेमंत सोरेन का नाम जिस तरह से पार्टी के द्वारा यह कहा जा रहा है, झारखंड मुक्ति मोर्चा के द्वारा हेमंत सोरेन लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सबसे बड़ी समस्या अगर किसी के सामने खड़ी हो रही है तो वो भारतीय जनता पार्टी के लिए होगी, क्योंकि इस सीट पर भाजपा ने निन्यानवे के बाद 2019 में कब्जा किया है। निन्यानवे में बाबूलाल मरांडी चुनाव जीते थे, उसके बाद 2019 में पुनर्वापसी भाजपा की वहां पर हुई थी। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या जो स्थिति बन रही है कि शिबू सोरेन के घर में हेमंत सोरेन की एंट्री होने जा रही है और इस एंट्री में ये कहीं भाजपा के लिए खतरे की तो घंटी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जहां लगातार ये कहा जा रहा है झारखंड की चौदह में से चौदह सीटें इस बार हम लोग जीतेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए झारखंड हमेशा से फर्टिलाइल फर्टि यहाँ पर उर्वर उर्वरक जमीन रही है भारतीय जनता पार्टी का, फर्टाइल लैंड रहा है लोकसभा चुनाव में खास करके, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ही एकमात्र पार्टी है जो झारखंड में बारह सीटें अलग राज्य बनने के बाद जो है सो बारह सीटें जीत चुकी हैं। तो ये बड़ी चीज़ है। उससे एक, एक पहले भी जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी उस समय भारतीय जनता पार्टी बारह सीटों पर चुनाव जीती थी झारखंड में, और इसके बाद अलग राज्य बनने के बाद आप देखें तो दो हज़ार चार का इलेक्शन भले ही भारतीय जनता पार्टी के लिए अच्छा नहीं रहा था झारखंड में, एक सीटें मात्र एक सीट ही जीत पाए थे, कोडरमा की सीट बाबूलाल मरांडी जीते थे और बाकी सभी तेरह सीटों पर उसकी हार भी थी। लेकिन पुनर्वापसी जब करते हैं दो हज़ार नौ में ग्यारह सीटों से, चौदह में फिर वही ग्यारह सीटें, उसके बाद अगर आप देखें दो हज़ार उन्नीस में ग्यारह सीटें, एक सीट उसकी गठबंधन में ajsu को मिलती है। तो भाजपा के लिए काफ़ी उर्वरा उर्वरक जमीन है झारखंड की। लेकिन अभी का जो समीकरण बैठ रहा है, अभी जो स्थिति बन रही है, ये भी सच है कि आकलन करने वाले ये भी आकलन कर रहे हैं कि भाई गठबंधन तो पिछले चुनाव में भी था, पिछला जो चुनाव हुआ दो हज़ार उन्नीस का, वहां भी गठबंधन हुए थे। गठबंधन में जो है सो congress, rjd और झारखंड मुक्ति मोर्चा मिलकर चुनाव लड़े थे। इसके बाद ही मात्र दो सीटें ही निकाल पाई थी। लेकिन दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार चौबीस के बीच में पाँच साल का जो फासला है, ये इस फासले में कई कुछ समीकरण बदले हैं। कई कुछ समीकरण इस मायने में बदले हैं कि एक तो दुमका सीट गुरुजी हार गए उन्नीस में, अलग बात है, लेकिन दुमका में आज भी अगर वर्चस्व किसी एक पार्टी का कायम है तो वो झारखंड मुक्ति मोर्चा है। और उसका परिणाम है कि छह विधानसभा सीटों में से तीन सीटें झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास चार सीटें हैं। छह में से चार सीटें झारखंड मुक्ति मोर्चा के पास हैं, एक सीट congress के पास है और एक सीट bjp के पास है। और वो गढ़ रहा है हमेशा से। एक भी ये भी कहा जाता है झारखंड के सत्ता की सीढ़ी संथाल से चलकर आती है, और जब जब संथाल में जिस पार्टी के पक्ष में लोग मतदाता गए हैं, जनता गई है, उसकी सरकार बनी है झारखंड में।
और पिछले मर्तबा भी आप अगर देखेंगे झारखंड संथाल और कोल्हान में जिस तरह से झारखंड मुक्ति मोर्चा का वर्चस्व कायम हुआ था, झारखंड मुक्ति मोर्चा के साथ अगर महागठबंधन की बात करें, वो जिस तरह से सीटें लाई थी, उसका परिणाम था कि सत्ता आज उनके हाथ में है, सत्ता की सीढ़ी सत्ता की कुर्सी उनके हाथ में है, वो आ, सरकार चला रहे हैं। अब यही चीज जो है सो लोकसभा चुनाव में भी आकलन किया जा रहा है। 2019 के चुनाव के टाइम में जो स्थिति थी उस समय अगर आप देखेंगे तो वहां की स्थिति क्या थी। 2014 के चुनाव में, 19 के चुनाव के समय अगर आप देखेंगे विधानसभा वार तो शिकारीपारा में नलिन सोरेन थे, नाला में रविंद्र महतो थे, जामतारा में इरफान अंसारी थे, दुमका में लुइस मरांडी थी भारतीय जनता पार्टी की, जामा में सीता सोरेन थी और सारठ में रणधीर सिंह थे bjp के। यानी दुमका सीट लूज कर गई है भाजपा। इन सीटों में से जो आ, अभी विधानसभा वार हम जो बात कर रहे थे, दुमका सीट लूज कर गई है भाजपा। तो उस समय भी वर्चस्व था, झारखंड मुक्ति मोर्चा उस समय भी तीन सीट पर थी, लेकिन इसके बावजूद लोकसभा का चुनाव उसके पक्ष में नहीं आता है, मोदी वेब में वो निकल जाता है, वो हाथ से सीट वो निकल जाता है। अब इस बार चल रही है मोदी की गारंटी। मोदी की गारंटी में क्या होता है ये देखना, और मोदी की गारंटी में झारखंड में किस तरह से आईएनडीआईए गठबंधन काम करता है, इस पर भी देखने की आवश्यकता है। इसको भी देखना चाहिए कि भाई किस रूप में, किस रूप में झारखंड मुक्ति मोर्चा हो, congress हो या फिर rjd हो, वाम दल हो, वो किस रूप में जो है सो झारखंड में मोदी की गारंटी को काट का काट निकालेंगे। मोदी की गारंटी में लगातार उनके कार्यकर्ता उनकी गारंटी को जनता तक पहुंचा रहे हैं, लेकिन अभी तक जहां भाजपा ने जहां ग्यारह सीटों की घोषणा कर दी है, वहीं अभी तक महागठबंधन से प्रत्याशियों की घोषणा, आईएनडीआई गठबंधन से प्रत्याशियों की घोषणा नहीं हुई है। अब यह कहा जा रहा है कि पहले congress पार्टी अपने प्रत्याशियों की घोषणा करेगी, उसके नेक्स्ट डे दूसरे ही दिन झारखंड मुक्ति मोर्चा अपने प्रत्याशी की घोषणा करेगा। खटपट किचकिच मैंने पहले भी बताया है, अभी भी सीट शेयरिंग में चल रहा है आईएनडीआईए गठबंधन में, खुलकर बातें सामने नहीं आ रही हैं, लेकिन है कहीं ना कहीं ये चीज़ें हैं और इस चीज़ को किस तरह से पाटती है आईएनडीआईए गठबंधन, ये भविष्य में छिपा हुआ है। और ये भी जिस तरह से जानकारी मिली और जैसे केंद्रीय केंद्रीय महासचिव झारखंड मुक्ति मोर्चा के सुप्रियो भट्टाचार्य ने बताया भी कि दिल्ली से congress पार्टी के कैंडिडेट का ऐलान होगा, उसके बाद हम लोग अपने कैंडिडेट का ऐलान करेंगे, झारखंड मुक्ति मोर्चा अपने कैंडिडेट का ऐलान करेगी।
लेकिन सवाल उठ रहा है कि rjd जिस तरह से बिदका हुआ है दो सीटों को लेकर के, उसका समीकरण क्या बैठेगा। हालांकि ये मान के चलिए कि लालू यादव का जो फरमान होगा वो rjd कोई नेता काटने की स्थिति में नहीं है और लालू यादव भी जान रहे हैं कि झारखंड में उनकी स्थिति अब नहीं रही है। कभी नौ विधायक हुआ करते थे झारखंड में rjd के, दो सांसद हुआ करते थे rjd के अलग राज्य बनने के बाद। इसके बाद अगर आप देखें तो सात विधायक हुए, पांच विधायक हुए, फिर जीरो पर आ गए, शून्य बटे सन्नाटा हो गया था 2014 के चुनाव में। फिर 2019 के चुनाव में एक विधायक जीत कर आते हैं rjd के। तो rjd जो पहले वाली स्थिति में था उस स्थिति में झारखंड में rjd नहीं है। गठबंधन के तहत भले ही एक सीटें उनको एक सीट वो जीत गए पिछले चुनाव में, लेकिन स्थिति वो नहीं रह गई है कि वो मोल भाव कर सके, तोल भाव कर सके गठबंधन में रहकर। तो ऐसी स्थिति में rjd को एक सीटें जाएगी, ये तो तय मानिए। लेकिन दुमका सीट पर जो हम बात कर रहे थे, दुमका सीट पर जो जानकारी आई हुई है, हेमंत सोरेन दुमका सीट से चुनाव लड़ने जा रहे हैं लोकसभा सीट से, और ये भारतीय जनता पार्टी के लिए खतरे की घंटी है। हेमंत सोरेन अगर खुद चुनाव लड़ते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के लिए खतरे की घंटी है। कल्पना सोरेन का भी नाम आ रहा है, अगर वो भी लड़ते हैं तो भाजपा को पिछले चुनाव से ज्यादा मशक्कत दुमका में करनी होगी। ये भी कटु सत्य है। अगर गुरुजी के परिवार के कोई भी लोग वहां से चुनाव लड़ेंगे और खास करके अगर हेमंत सोरेन चुनाव लड़ते हैं तो भाजपा के लिए बड़े खतरे की घंटी है। और इसको किस तरह से भारतीय जनता पार्टी आ, अपने पक्ष में फिर से लाती है, जैसा कि 2019 में चुनाव जीते थे उसके बाद इस बार लाती है, ये देखना दिलचस्प होगा। लेकिन जो ट्राइबल सेंटीमेंट है, आज भी ट्राइबल वोटर्स का झुकाव जो है, रुझान जो है, आज भी अगर सबसे ज़्यादा किसी एक पार्टी की तरफ झारखंड में है तो वो झारखंड मुक्ति मोर्चा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब देखना दिलचस्प ये होगा कि जो ट्राइबल बहुल क्षेत्र है दुमका, सबसे ज़्यादा अगर कहें तो सबसे ज़्यादा अगर वोटर की संख्या वहाँ देखी जाएगी दुमका में तो ट्राइबल मतदाता है, उसके बाद यादव मतदाताओं का भी वोट अच्छा खासा है। अब उसका समीकरण क्या बैठता है, किस तरह से वो समीकरण को साधते हैं, ये देखना दिलचस्प होगा। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.